नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
सोमवार 6 मई 2024, शुभ विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास सवाल 26, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म, मास वैशाख, पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि दोपहर बाद दो बजकर इकतालीस मिनट तक, तदंतर चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। त्रयोदशी तिथि में यदि चंद्र बल शुभ हो तो यात्रा, प्रवेश, युद्ध, वस्त्र अलंकार व अन्य कार्य किए जा सकते हैं, पर जनेऊ को छोड़कर चतुर्दशी तिथि में शुभ व मांगलिक कार्य वर्जित हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र रेवती मृदु व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र साय पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक, तदंतर अश्विनी क्षिप्र व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र है। रेवती व अश्विनी दोनों ही गणनाथ मूल संज्ञक नक्षत्र भी है। रेवती नक्षत्र में यदि समय शुद्ध हो तो घर, देव, मंदिर, अलंकार, विवाह, जनेऊ आदि के कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं, पर मांगलिक कार्यों के लिए अभी समय शुद्ध नहीं है।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग प्रीति नामक नैसर्गिक शुभ योग अर्धरात्रि बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक, तदंतर आयुष्मान नामक नैसर्गिक शुभ योग है। करण वणिज नामकरण दोपहर बाद दो बजकर इकतालीस मिनट तक, तदंतर शकुनी व चतुष्पादिक स्थित संज्ञक करण है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज प्रातः सात बजकर पंद्रह मिनट से गुरु का वृद्धत्व प्रारंभ हो जाएगा। मास शिवरात्रि पंचक साय पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक तथा गंडमूल संपूर्ण दिवारात्रि है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा मीन राशि में साय पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक, तदुपरांत मेष राशि में होगा। दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज साय पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक उत्तर दिशा की व इसके बाद पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन रहा रेवती के प्रथम चरण में तथा केतु हस्त के तृतीय चरण में प्रवेश प्रातः दस बजकर दस मिनट से।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त। उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व युगानुसार आज रेवती नक्षत्र में प्रसूति स्नान, नामकरण, अन्नप्राशन, हल प्रवहन व विपणी व्यापारंभ के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौकड़िए आज सूर्योदय से प्रातः सात बजकर सत्ताईस मिनट तक, अमृत प्रातः नौ बजकर छह मिनट से पूर्वाहन दस बजकर पैंतालीस मिनट तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बजकर दो मिनट से सूर्यास्त तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं। एवं दोपहर ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम दो, चा, ची, चू, चे, चो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। साय पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मीन व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि मेष है। मीन राशि के स्वामी बृहस्पति व मेष राशि के स्वामी मंगल हैं। इनका जन्म स्वर्णपात से है। सामान्यतः ये जातक श्रेष्ठ बुद्धि, सर्वप्रिय, धनवान, साहसी, मेधावी, सुंदर, चतुर, शिक्षा दीक्षा क्षेत्र से संबंध रखने वाले, पर काम लोलुप भी होते हैं। इनका भाग्योदय चौबीसवें वर्ष के बाद हो जाता है। मीन राशि वाले जातकों के अटके हुए कार्य संपन्न होंगे। आय कम पर व्यय अधिक होगा। अपने कार्य क्षेत्र में विस्तार की योजना बनेगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।